हेलो दोस्तों, चलिए आज हम बनाते हैं बहुत छोटे बच्चों के लिए रेसिपी, Toddler Recipe बनाएंगे। यहाँ पर मैं तीन तरह की रेसिपी इस वीडियो में बताने वाली हूँ जो कि बहुत ही इजी और टेस्टी बनती है। स्नैक्स रेसिपी है जिसे फटाफट से बनाया जा सकता है और आप अपने बच्चों को फटाफट से दे सकते हैं।
सबसे पहले हम पोटैटो स्माइली बॉल्स बनाएंगे।
है इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने दो आलू ले लिए हैं जिसे मैंने बॉईल करके रखा था, जिसका छिलका भी मैंने पहले ही उतार कर ले लिया है। उसे मैं एक फोर्क की मदद से अच्छे से मैश कर लूँगी। आप चाहें तो इसे ग्रेट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं फोर्क से अच्छे से मैश कर लूँगी जिससे कि इसके सारे लम्स निकल जाएं। जब हमारा आलू अच्छे से मैश हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक मिर्ची का वन सिक्स्थ या एट्थ हिस्सा मिर्ची का और थोड़ा सा हरा धनिया और एकदम थोड़ा सा अजवाइन जिसे हम क्रश करके डाल देंगे। अगर आप अपने बच्चे को मिर्ची ना देते हो तो उस पार्ट को स्किप कर दें। उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद मैं इसमें दो चम्मच मैदे का डाल रही हूँ। आप इसकी जगह पे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल सकते हैं या फिर इसमें गेहूं का आटा या बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आटा डालने के बाद इसे हमें अच्छे से गूंथ लेना है जिससे कि ये एक डो जैसा बनकर तैयार हो जाए। आलू और जो हमने मैदा डाला है वो दोनों एक साथ आने लगेगा, तब तक हमें इसे गूंथना है। मैंने यहाँ पे बहुत छोटी सी प्लेट ली है, आप मेरी तरह गलती मत करिएगा, थोड़ा बड़ा बर्तन लीजिएगा जिससे कि इसे एक साथ कंबाइन करने में इजी हो जाए। यहाँ पर हमारा आलू अच्छे से एक साथ आने लगा है। अगर आपको लग रहा हो कि आपका आलू चिपचिपा है तो थोड़ा सा इसमें मैदा और ऐड कर दें। हमारा एक सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो गया है। डो बनने के बाद डो को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे और एक पार्ट को रख कर चकले के ऊपर स्मूथ करेंगे और रोल करेंगे। रोल को हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस किनारों की साइड से चिकना कर लेना है। एक बार हमारा रोल बनकर तैयार हो जाए कुछ इस तरह से, उसके बाद चाकू की मदद से छोटे-छोटे पेड़े कट करके तैयार कर लेने हैं। ठीक इसी तरह से हम अपने दूसरे वाले डो को भी रोल कर लेंगे और उसके पार्ट्स को कट कर लेंगे। अगर इस तरह से आप रोल करके कट करेंगे तो इससे आपको जो हमें शेप देना है उसे देने में आसानी होगी, नहीं तो आपको ज़्यादा टाइम और मेहनत देनी पड़ेगी। एक बार सारे डो को रोल करके कट कर लेंगे, उसके बाद हम इन्हें शेप देना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर सारा डो कट कर तैयार हो चुका है। छोटी-छोटी लोइयों में एक डो उठाएंगे और उसे हाथ के बीच में रखकर प्रेस करेंगे और कुछ भी नहीं करना है, रोल वगैरह नहीं करना है। उसके बाद एक स्ट्रॉ की मदद से उसमें आंखें बनाएंगे कुछ इस तरह से। और स्माइल के लिए आप चाकू का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से हमें शेप देते हुए स्माइलीज बना लेनी है। अगर आप नहीं चाहते कि स्माइलीज बनाएं या इतना टाइम नहीं देना चाहते तो आप बस उन डो को हाथ के बीच में प्रेस कर दें, हल्का सा फ्लैट कर दें और इन्हें आप आगे के प्रोसेस कर सकते हैं। लेकिन मैं इन्हें थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इनमें थोड़ी सी स्माइलीज ऐड कर रही हूँ। आप अपने मनपसंद की स्माइली इस पर बना सकते हैं। मैंने कई तरह के स्माइलीज इसमें बनाए थे।
एक बार सारे डो को शेप करने के बाद इन्हें हमें शैलो फ्राई करना है, जिसके लिए मैंने पैन में तेल डालकर चढ़ा दिया है गैस पर। जब तेल हमारा मीडियम गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें डालना शुरू करेंगे जो हमने स्माइल्स बनाकर रखे हैं या फिर पैटिस बनाकर रखे हैं या फिर कटलेट, जो भी आप बोलना चाहें, जो आप इसे नाम देना चाहें उसे हम इसमें डाल देंगे। तेल हमारा मीडियम गर्म होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए, ना ही बहुत ठंडा होना चाहिए। मीडियम गर्म तेल पर ही इसे हमें फ्राई करना है। थोड़ी देर एक तरफ से फ्राई करने के बाद हम स्माइल्स को पलट देंगे। दोनों तरफ से अच्छा कलर आने तक फ्राई करना है इन्हें। जब इनमें अच्छा गोल्डन कलर आ जाए तो हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। बाकी बचे हुए सारी स्माइल्स को हम फ्राई करके तैयार कर लेंगे इसी तरह से।
हमारे पोटैटो बॉल्स की रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। इसके बाद हम बनाएंगे पैन केक की रेसिपी, जिसे बनाने में सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं।
इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कटोरी ओट लिया है, स्टील कट ओट है, आप कोई भी ओट ले सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक बनाना छीलकर। इन सब चीज़ों को मैं एक मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल रही हूँ, जिसे हमें बाद में ग्राइंड करना है। उसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ दूध और थोड़ा सा अगर आपके पास है तो सिनेमन पाउडर, अगर नहीं है तो भी चलेगा। इन सब चीज़ों को ब्लेंड करके एक स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आप अपने बच्चे को अंडा खिलाते हैं तो आप बनाना की जगह अंडे का इस्तेमाल करके थोड़ा सा नमक डालकर नमकीन वाला पैनकेक बनाकर तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा बैटर बनकर तैयार हो चुका है। बैटर हमें बहुत ज़्यादा थिक या फिर बहुत ज़्यादा पतला नहीं चाहिए, मीडियम कंसिस्टेंसी का चाहिए। अगर आपको कंसिस्टेंसी ऊपर नीचे लग रही हो तो दूध डालकर उसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लें। उसके बाद एक पैन में बटर लगाएंगे। बटर लगाने के बाद जो हमने बैटर बनाया है उसे छोटे-छोटे बैचेज में पोर करेंगे, जिससे छोटे-छोटे पैनकेक्स बनकर तैयार हो जाएं। एक बार में कई सारे पैनकेक बनकर तैयार हो जाते हैं और ये फटाफट से बन जाते हैं। इन्हें बनने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। थोड़ी देर पैनकेक को पकाने के बाद हम इन्हें पलट देंगे दूसरी साइड के लिए। दूसरी साइड भी अच्छा कलर आने तक पका लेंगे। दोनों तरफ से पक जाने के बाद हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी तरह से अपने बाकी सारे पैनकेक बनाकर तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही जल्दी फटाफट से बनकर तैयार हो जाते हैं। इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट की भी ज़रूरत नहीं होती है। ज़्यादातर चीज़ें आपको अपने घर पर मिल जाएंगी और इन्हें बनाना बहुत आसान है। अगर आपके बच्चे को भूख लगी है और आपने कुछ बनाकर नहीं रखा है तो आप इस रेसिपी को फटाफट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। हमारे पैनकेक बनकर तैयार हो चुके हैं। इसे हम हनी के साथ, मेपल सिरप के साथ या फिर आप इस पर थोड़ा सा चॉकलेट सिरप भी ड्रिजल करके अपने बच्चे को दे सकते हैं। बच्चों को ये रेसिपी खास पसंद है और मेरे घर में तो बड़ों को भी पसंद है।
इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने एक कटोरी बारीक वाली सूजी ले ली है। इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर थोड़ा सा इसे चला देंगे, जिससे कि ये थोड़ी सी और बारीक हो जाए। इसके बाद इसे एक बड़े से बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। ट्रांसफ़र करने के बाद मैंने एक चौथाई कटोरी चीनी ले ली है। उसके बाद उसमें एक मैंगो का पल्प डाल देंगे। इन दोनों को एक साथ पीस लेना है, प्योरी बना लेना है। उसके बाद उस प्योरी को हम ट्रांसफ़र कर देंगे अपने सूजी में और इन सब चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स करना है।
इसमें मैं थोड़ा सा चीनी ऐड करती हूँ क्योंकि मेरी बड़ी बेटी सात साल की है और छोटी वाली लगभग दो साल की होने वाली है, इसलिए मैं उसे चीनी खिलाती हूँ। कुछ लोग अपने बच्चों को चीनी नहीं देते हैं तो वो इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं या इसकी जगह पे आप हनी मिला सकते हैं या फिर खजूर का जूस या पाउडर मिला सकते हैं। उसके बाद इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे और फिर दूध डालकर इस बैटर को थोड़ा पतला करेंगे जो कि अभी बहुत ज़्यादा थिक है। इसकी कंसिस्टेंसी जो अभी आप देख रहे हैं इस तरह की होनी चाहिए, इसलिए थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते रहें तब तक जब तक ये वाली कंसिस्टेंसी ना मिल जाए। उसके बाद हम एक केक टिन लेंगे, उसमें बटर पेपर लगाएंगे। बटर पेपर लगाने का आसान तरीका मैं आपको, अगर आपको चाहिए तो मैं बता दूंगी। और लास्ट में इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे। उसके बाद इन सब चीज़ों को मिक्स कर देंगे अच्छे से। इसमें मैंने बेकिंग सोडा वगैरह ऐड नहीं किया है, बस बेकिंग पाउडर ऐड किया है। उसके बाद इसे ट्रांसफ़र करेंगे अपने टिन में। टिन में टिन में ट्रांसफ़र करने के बाद इसे इवन करेंगे। उसके बाद इसे अवन में रखेंगे बेक होने के लिए। अवन को पहले ही प्री हीट कर दें। मैंने 180 डिग्री पर अवन को 10 मिनट के लिए प्री हीट किया था। उसके बाद 180 डिग्री पर मैंने इसे 20 मिनट के लिए बेक किया। 20 मिनट बाद ये पक कर तैयार हो चुका है, आप देख ही सकते हैं। कुछ इस तरह से हमारा केक बनकर तैयार हो गया है। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, बच्चों को ख़ास पसंद आता है। आप इसे छोटे बच्चों के टिफ़िन में भी एज अ स्वीट दे सकते हैं।
आपको हमारे टॉडलर वाली रेसिपीज़ कैसी लगी? अगर आपको रेसिपीज़ पसंद आई हो तो चैनल सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।